एक्सल के इस सेसिन में हम पढ़ेंगे कंडिशनल फॉर्मेटिंग, सीरीज और लिस्ट के बारे में जैसे कि सबसे पहला कुश्चन है Select the 4-month expense table and apply formatting to the value which is greater than 3500 with red text हमें सेसिन 3rd में create की गई एक्सल फाइल को खोलना है खोलने के बाद उसमें जो 4-month expense table दिया है उसमें हमें ये apply करना है कि जहां भी 3500 से ज़्यादे value है वो red text में आ जाए है, means लाल रंग में हो जाए चलते हैं अपने Excel फाइल के तरफ यह हमारा फाइल है, हम पहले जो भी value थे हैं उनको select कर लेते हैं select करने के बाद home में styles में conditional formatting में जाते हैं conditional formatting में highlight cell rules होगा, इसमें greater than option को use करना है यहाँ पे आकर यह dialogue box खुल गया greater than का, अब यहाँ पे हमें 3500 करना है और यहाँ पे with, यहाँ पे color choose करना है हमें जो red text यहाँ पे, ओके, अब यहाँ पे देखेंगे हम कि मतलब हमारे जो four month का expense table है, इसमें जो भी value 3500 से जादे है, वो red color में हो गया है बढ़ते है next question का तरफ create the given table, हमें इस तरीके का एक table बनाना है excel sheet में ईपते है औरीके बनाते है इया प्धानाते यामने बनाल्या याप